ऑल राइट गाइस, तो आज हम सबसे पहले बात करने वाले हैं ओपन bodybuilding कैटेगरी से भारत के सबसे खतरनाक बॉडी बिल्डर्स में से एक Sunit jadav के बारे में। दोस्तों हम सभी को पता है इन्होंने अपना लास्ट कंपटीशन खेला था मुंबई प्रो शो, जो कि अब से कुछ ही महीनों पहले हुआ था भारत के मुंबई में, जिसमें सच बताऊं तो उनकी फिजिक एंड इनकी जो प्लेसिंग थी वो बहुत ही ज़्यादा बेकार थी, जिसके बाद ऑडियंस ने भी उनको बहुत ही ज़्यादा हेट किया था। बट अब जैसे जैसे टाइम बीतता जा रहा है तो अगेन सभी लोगों ने एक बार फिर से Sunit jadav से अपनी उम्मीदों को बांधा है कि वो भारत को ओलंपिया में रिप्रेजेंट जरूर करेंगे। तो हाल ही में दोस्तों इनकी साइड से कुछ खतरनाक फिजिक अपडेट शेयर किए जाते हैं, जो कि आप लोग देख सकते हैं इस वाले फोटो के अंदर। इस फोटो में अगर आप लोग देखेंगे तो करंटली आप लोगों को Sunit jadav ऑफ सीजन में दिखाई देंगे। वैसे एक तरह से इसको इनका इंप्रूवमेंट सीजन भी बोला जा सकता है, क्योंकि हम सभी लोग जानते हैं कि नेक्स्ट Sunit jadav compete करने वाले हैं जून के अंदर होने वाले दिल्ली प्रो शो के अंदर। बाकी गाइस ये जो छोटा सा फिजिक अपडेट हमको Sunit jadav का दिख रहा है ना, इसमें यकीनन इनकी बॉडी काफ़ी ज़्यादा अच्छी हमें दिख रही है। थोड़े बहुत जो इनके शोल्डर्स वगैरह हमको नज़र आ रहे हैं, आई मीन जो इस अपडेट के अंदर इनके डेल्टॉइड हमको नज़र आ रहे हैं वो सच में बहुत ही ज़्यादा अच्छे हैं। और मुझे तो उम्मीद है कि ये आने वाले प्रो शो के अंदर अपना एक बहुत ही अच्छा कमबैक करेंगे। इसके बाद दोस्तों अपनी जो नेक्स्ट अपडेट है वो आ रही है ramondino की तरफ से। एंड जैसा कि हम सभी लोग जानते हैं कि कुछ दिनों पहले हमने जो आर्नोल्ड क्लासिक ओहियो को देखा, इसमें क्लासिक कैटेगरी से खेलते हुए ramondino आते हैं सेकंड प्लेस पर और Wesley vissers इस कंपटीशन को विन कर जाते हैं। और जैसा कि दोस्तों आप लोगों ने इस वीडियो के थंबनेल में देखा होगा कि मैंने इन दोनों एथलीट्स के बीच में एक रीमैच को शो किया है। तो इससे मेरा मतलब ये है दोस्तों कि जैसा कि हम सभी लोग जानते थे कि इस बार बैक टू बैक दो आर्नोल्ड क्लासिक होने वाले हैं, जिसमें पहला आर्नोल्ड क्लासिक तो 3 मार्च को खत्म हो चुका है और सेकंड की बात करें तो दोस्तों ये होने वाला है 15 मार्च के आसपास। और पहले दोस्तों हमारे पास में ramondino को लेकर ये अपडेट थी कि ये सेकंड आर्नोल्ड क्लासिक के अंदर कम्पीट नहीं करेंगे। बट जैसा कि हम सभी लोग जानते हैं कि ओहियो वाले आर्नोल्ड क्लासिक में जो कुछ भी हुआ उसके बाद में ना रेमोन बहुत ज़्यादा डिसअपॉइंट हैं और अपने अंदर जो कमबैक की आग है उसको पूरी तरह से जलाए हुए हैं। और मैं आपको बता दूं कि आफ्टर कंपटीशन इन्होंने अपनी इंस्टा स्टोरी में ये मेंशन किया था कि ये 2 वीक्स के बाद में होने वाले आर्नोल्ड क्लासिक यूके के अंदर कम्पीट करेंगे और वहां पर उन सभी को देख लेंगे। और हम सभी लोग जानते ही हैं दोस्तों कि आखिरकार ये किसके लिए बोला गया था, क्योंकि हम सभी के पास ये अपडेट पहले से ही अवेलेबल थी कि Wesley compete करेंगे आर्नोल्ड क्लासिक यूके में। बाकी आपका ओपिनियन क्या है दोस्तों कि 15 से 17 मार्च के बीच होने वाले आर्नोल्ड क्लासिक यूके के अंदर ramondino हरा पाएंगे Wesley vissers को? इसके बारे में ना आपके जो भी ओपिनियंस हो आप लोग मेरे साथ कमेंट बॉक्स में जरूर शेयर करें। इसके बाद नेक्स्ट अपडेट हमारी आ रही है दोस्तों Samson dauda की तरफ से। और मैं आपको बता दूं इनकी साइड से हमारे पास दो अपडेट्स अवेलेबल हैं, जिसमें फर्स्ट अपडेट के बारे में बात करूं तो दोस्तों लगभग 24 घंटे पहले सैमसन ने हमको बताया था कि वो इस समय अपनी हेल्थ को बहुत ही ज़्यादा लो महसूस कर रहे हैं और सच में अगर उनकी रिपोर्ट्स नेगेटिव आती हैं तो वो आउट हो सकते हैं 15 से 17 मार्च के बीच होने वाले आर्नोल्ड यूके से। इसके अलावा इनकी साइड से आने वाली सेकंड अपडेट के बारे में बात करें तो दोस्तों अब से कुछ घंटे पहले हमको Samson dauda के कोच मिलोस की तरफ से एक पोस्ट देखने को मिलता है जिसमें वो हमको बताते हैं कि अब वो और सैमसन अलग हो चुके हैं। लगभग ढाई साल दोनों ने साथ काम किया, बड़े बड़े शोज इन्होंने जीते और हाँ, सबसे ज़रूरी सैमसन की बॉडी में इन्होंने काफ़ी ज़्यादा इम्प्रूवमेंट करके दिखाई थी एज अ कोच। यहाँ पर अगर मैं सीधा सीधा सैमसन के कोच मिलोस की पोस्ट के बारे में बात करूँ तो उसके अंदर मिलोस ने हमको बताया कि लगभग ढाई साल और तेरह सौ एक साथ करने के बाद में यह लगभग हमारा आखिरी डांस था, मतलब कि आर्नोल्ड क्लासिक ओहियो इनका आखिरी कंपटीशन था। इसमें मिलोस ने आगे लिखा, कहने की ज़रूरत नहीं है, मुझे सैमसन पर गर्व है और उन्होंने बहुत ही कम समय में जो हासिल किया है वह यह है कि हमने एक साथ काम किया। उन्होंने अपने शरीर को पूरी तरह से बदल लिया है और वो दुनिया के सर्वश्रेष्ठ बॉडी बिल्डर्स में से एक हैं और इस टाइम भी वो मिस्टर ओलंपिया खिताब के लिए सबसे बड़ा खतरा बन गए हैं। और जैसा कि पूरी दुनिया जानती है कि बेहतर कंडीशनिंग जिसे हम लाने में असफल रहे हैं, उसके साथ में Samson dauda को हराना बहुत ही ज़्यादा मुश्किल होगा। तो यही एक रीज़न है दोस्तों जिसके कारण सैमसन और उनके कोच मिलोस की जोड़ी अब अलग हो चुकी है। लेकिन यहाँ पर अब सबसे बड़ा सवाल ये बनता है कि आखिरकार इन सभी में से सैमसन का कोच कौन बनने वाला है। वैसे मेरी माना है तो अगर सैमसन को मिस्टर ओलंपिया बनना है और एक अच्छी कंडीशनिंग को अपनी बॉडी के ऊपर लेकर आना है ऑन स्टेज, तो उनको जाना चाहिए हैनी रेम्बॉट के पास में, जो कि आमतौर पर जाने ही जाते हैं अपनी कंडीशनिंग को निखारने के लिए। और हम सभी लोग ये जानते हैं दोस्तों कि करंटली हैनी रेम्बॉट के स्टूडेंट्स के पास में सबसे ज़्यादा मिस्टर ओलंपिया के टाइटल्स हैं। बाकी अगर आप लोगों के पास दोस्तों Samson dauda के लिए कोई एक अच्छा कोच हो तो आप उसको सजेस्ट कर सकते हैं इस वीडियो के कमेंट बॉक्स में। इसी के साथ वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।